ये है Bearish Expanding Triangle. यहां पर आपको क्या देखना है, आपने वहां पे वेज बनता हुआ देखा था, यहां पर आप क्या देखते हो, जो प्राइस है यहां से एक अप ट्रेंड आपको दिख रहा है, ठीक है जी। प्राइस है ये ऊपर जा रहा है, एक्सपैंड हो रहा है। अब आपको लग रहा है यार यहां से तो जो बायर्स है स्ट्रांग हो रहे हैं, यहां पे स्ट्रांग हो रहे हैं डेफिनेटली। आप देख रहे हो एक्सपैंड हो रहा है Triangle, Triangle का मुंह खुल रहा है, तो आपको और बड़े यहां पे और बड़े हाई मिल रहे हैं, बट एक और चीज देखो, आपको और बड़े लोज भी मिल रहे हैं। तो यहां पे जहां पे एक छोटा सा रेंज में, अ, ट्रेड हो रहा था, अब वो रेंज बड़ी हो गई है। अब इससे आपको क्या पता लगता है, इससे ये पता लगता है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ गई है। मतलब अब प्राइस ऊपर भी जा रहा है, नीचे भी जा रहा है, ऊपर भी जा रहा है, नीचे भी जा रहा है। तो वॉलेटिलिटी जब बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो यहाँ पे, अ, कुछ ट्रेडर्स बहुत पैसे कमाते हैं, गंवाते भी हैं। तो आपको क्या देखना है कि कहीं Bearish Expanding Triangle तो नहीं बन रहा। अगर वो Bearish Expanding Triangle बन रहा है तो आपको याद रखना है कि जो आपकी ट्रेंड लाइन है, देखो ये नीचे वाली जो हमारी ट्रेंड लाइन होती है जब हम अप ट्रेंड की बात करते हैं, अगर वो ब्रेकआउट होती है, यहां से दोबारा से रीटेस्ट करने के लिए प्राइस ऊपर आ सकता है, तो बहुत बड़ी गिरावट यहां पर आपको देखने को मिल सकती है। So this is what we call Bearish Expanding Triangle. Volatility बढ़ गई है मार्केट में, तो यहाँ पे हाई बन रहे थे बट लो भी बन रहे थे, और अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो it is a breakout, तो आप यहाँ पे ब्रेकआउट trading कर रहे हो। So this is a reversal pattern, इसे हम Bearish reversal pattern बोलते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको, अ, जल्दी से दिखा देता हूँ जो हमारा है Bullish Expanding Triangle. अब ये बुलिश है तो इसमें आपको क्या दिखता है कि प्राइस तो पहले जी डाउन ट्रेंड में है, बट क्या आपको दिखता है कि जो अब लोज बन रहे हैं और जो हाई बन रहे हैं वो पहले से ज्यादा है, तो जो ट्रायंगल है उसका मुंह खुलता जा रहा है। अब यहां पे अगेन अगर आप एक ट्रेंड लाइन देखो तो ट्रेंड लाइन आपकी ब्रेक होती है, ब्रेकआउट मिलता है, ब्रेकआउट के बाद वो रीटेस्ट करने के लिए नीचे भी आ सकती है। अगर आपको दिखता है कि रीटेस्ट करने के लिए नीचे आती है और यहां से बाउंस बैक करती है, आप यहां से भी एंट्री ले सकते हो। सो अगेन इसी कैंडल से आप एंट्री ले रहे हो तो इसके नीचे के लो का आप स्टॉप लॉस लेकर ट्रेड कर सकते हो, एंड उसके बाद आप जो भी नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है वहां तक का आप अपना क्या लेके चल सकते हो, टारगेट लेके चल सकते हो, और one is to two, one is to three के हिसाब से भी आप ट्रेड कर सकते हो। So this was Bullish Expanding Triangle.